इंडियन सिनेमा के सुप्रसिद्ध कलाकार, राइटर और डायरेक्टर राज कपूर उन फिल्म मेकर्स में से थे जिनके इन्फ्लुएंस ने हिंदी सिनेमा को एक नया आयाम दिया। चाहे वो उनकी शुरुआती फिल्में हों जैसे awara, barsat, बूट पॉलिश, या फिर बाद की फिल्में जैसे meranam joker और प्रेम रोग। इन सभी फिल्मों में आम आदमी को अपना जीवन और अपने सपने सजीव होते नजर आते थे। उनकी फिल्में बेहतरीन संगीत से लबरेज होती थीं और हर फिल्म में एक सोशल मैसेज ज़रूर होता था। अपने योगदान के लिए उन्हें कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से नवाजा गया, जिनमें दादा साहेब फाल्के और पद्म भूषण शामिल हैं। उनके जन्मदिन के अवसर पर दूरदर्शन आर्काइव्स की ओर से एक श्रद्धांजलि के रूप में आइए देखते हैं उनके साथ ये मुलाकात।
दूरदर्शन वाले शशि जी बैठे हुए हैं, वो ले रहे हैं कुछ इंटरव्यू। नहीं, मैं तो कल के लिए तो हूँ ही यहाँ। कल शाम तो वो नहीं, कल वो फंक्शन है ना जी, छह बजे है ना जी, दादा साहब फाल्के अवार्ड जो दिया है।
नहीं होगा। हाँ, वो दोबारा करेंगे।
हाँ जी, नहीं जी नहीं, that is at
पहले का ठीक है ना? Siri Fort.
Siri Fort.
Raj Kapoor Sahab, it's our proud privilege to be with you today, and uh, hearty congratulations at the outset. I don't think the Dada Saheb Phalke Award could have found a more fitting candidate this year, certainly, than you, who was the thespian and perhaps the, the greatest living veteran of Hindi cinema, of Indian cinema today. Your reactions on the award, sir?
मैं अपने आप को बड़ा भाग्यशाली समझता हूँ कि मुझे इस साल के लिए दादा साहब फाल्के अवार्ड के लिए चुना गया है। बेहद आप सबका आभारी हूँ और बेहद खुश भी हूँ। इसके दो कारण हैं जी। एक तो ये, कुछ साल पहले पृथ्वीराज जी को दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया था मरणोत्तर, लेकिन फिर भी बड़े मान सत्कार से मैं उसे लेने गया था उनके लिए।
ये थोड़ा ही जानता था कि एक दिन भाग्य मेरे ही, मुझे ही फिर बुलाएगा। दरअसल ये भाग्य मेरा नहीं, मेरे अकेले का नहीं, ये अगर है तो उन संगी साथियों का जिन्होंने ये मुमकिन किया कि मैं इसके लायक, इसके काबिल बनूं। सिर्फ मैं ही नहीं, मेरे वो सब साथी, वो सब जिनका योगदान आर के फिल्म्स, आर के स्टूडियोज और आर के के वजूद में, आर के क्या है, अगर आज मुझे उसका एक नुमाइंदा चुना गया है और दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया है, तो दरअसल ये उन सब का है। वो सब उसमें उतने ही हिस्सेदार हैं जितना राज कपूर है। उनमें से कई साथी नहीं हैं, चले गए, कई साथी हैं। मैं सब की तरफ से आप सबका बहुत ही आभार मानता हूं और मैं उनका आभार मानता हूं जिन्होंने ऐसा करिश्मा कर दिखाया कि अगर सब साथ हैं तो कोई वजह नहीं कि हम न जाने किसी भी क्षेत्र में क्या ना कर दिखाएं, क्या ना अचंभे पैदा कर दें। शुक्रिया। इसके सिवा मैं और क्या कहूं। कल खेल में हम हो न हो, गर्दिश में तारे रहेंगे सदा। भूलोगे तुम, भूलेंगे वो, पर हम तुम्हारे रहेंगे सदा। ये shailendra जी का लिखा हुआ meranam joker के बारे में इस वक्त मुझे याद आता है कि जब उन्होंने कहा कि जीना यहाँ, मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ। फिर shailendra की बात याद आती है कि बहुत दिया देने वाले ने तुझको, आंचल ही न समाए तो क्या कीजिए। मैं तो इस कदर दब गया हूं आप सबके प्यार से, आपकी शुभकामनाओं से, आपके स्नेह से, कि अब शायद वो प्रार्थनाओं का असर है जो उन सबने मेरे साथ मिलकर जब हम काम कर रहे थे, हर वक्त, हर कदम कदम पर हम याद करते थे और कहते थे कि एक ना एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा। मैं आप सबका बहुत बहुत मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ, आभार, आभारी हूँ कि आपने मुझे ऐसा काबिल समझा। यही प्रार्थना है, आशीर्वाद दीजिए कि जब तक मुझमें सांस है, मैं आपके इस प्यार के योग्य काम करता रहूँ। बस इतना ही कहना।